हेलो दोस्तों नमस्कार कैसे हैं आप सब उम्मीद करता हूँ कि सब बढ़िया होगा एक बार फिर स्वागत है आपका हमारे चैनल सानु गलक्सी 24 पर आज हम आइरलेंड के बारे में कुछ दिल्चस्प तत्रों को जानेगे आइरलेंड एक रोमांचक और अदभुद्देश है जो अपने प्राचीन संसिक्रत प्राकर्तिक सांदार और इतिहास से प्रसिद्ध है तो देर किस बात की चलिये सुरू करते है आइरलेंड के विपरेईत उत्तरी आइरलेंड यूके का हिस्सा है ये लंबे समय से युनाइ समय से चलता रहा और उत्री आरलेंड लंबे समय से सफलता पूर्व ब्रिटिस समराज में एकीकरत हो गया जो इसका एक महत्पूर्ध हिस्सा बन गया आरलेंड में अधिकांस लोग कथोलिक धर्म के मानने वाले कथोलिक धर्म इस देश में सामाजिक और सांसिक्रतिक 17273 किलो मीटर है जो विस्सु का 120 हुआ है आरलेंड की राजधानी डबिलिंग है सौधिनता मिलने से पूर्व आरलेंड देश बिटिस सासन की अधिन था आरलेंड गरतंत उत्री वस्चमी यूरोप महादीप का एक छोटा सा देश है आरलेंड दीउप का लगभग 80% देश हैं 2011 में आरलेंड की जनसंख्या तक्रीबंच 6.4 मिलियन थी जो इरोपी इस देशों में बिटेन के बाद दूसरी सबसे ज़्यदा जनसंख्यावला देश था आरलेंड में मानोजात की होने के सबूत 12,800 इसापूर्व से भी पहले मिले आरलेंड का सेंस बार सन 900 में खुला था और ये आज भी चल दा है टाटनिक जहाज उत्रे आरलेंड की एक सिटी में बना था 1845 से 1852 तक पड़े आकाल से आरलेंड आज तक नहीं उगरा है आकाल से पहले यहां की जनसंख्या 80 लाग थी और आज 64 लाग है आरलेंड में 10% से भी कम लोग आईरिस भासा ब वित एक भूरी मादा भालू के बच्चे अगर आपके दादा दादी आरिस है तो आप वहां की नागरता ले सकते हैं आपके जनमस्थान से उसका कोई लेना देना नहीं है दुनिया का सबसे पुराना नौका कलव सन 1720 में आरलेंड में खुला था मार्टिन लूथर किंग जूनियर अपने परदादा की वज़े से आरिस थी अर्जिंटीना देश की नेवी एक आरिस मैन की देन है आरलेंड के जंडे को बनाने की पिर्णरा प्रैंच से ली गई अमेरिका के 73% लोग आरलेंड को दुनिया के नकसे पर नहीं ढूंड सकते अगर आरलेंड में किसी गाने की पजंथ 6,000 कौपी बिक जाएं तो वह आरलेंड का बेस्ट गाना होगा आरलेंड बेस्ट सेलर बनने के लिए आपको अपनी किताब की सिर्फ 3,000 कौपी वेचनी होंगी इतने आरिस लोग आरलेंड में नहीं रहते हैं जितने उससे बाहर रहते हैं आरलेंड दुन औरियन में अकेला आर्लेंड ऐसा है जहां गर्फवाद करना कहर कानूनी है 90% आरिस कैथोलिक भन के अनुआई हैं लेकिन साइथ 30% ही कभी चर्च गए होंगी डूपते टैक्निक से आखरी कार आर्लेंड के बंदरगाह पर की गई आर्लेंड में गेम आरिस को कानूनी रूप से मानता पराब थे तो आज हमने जाना कि आर्लेंड के बारे में कितने रोचकत थे हैं इस देश की प्राकरतिक सुंदर्ता एतिहासिक महत और सांसकरे धरोहर इसे एक अनूठा स्थान देते हैं तो अगर आपने अभी तक आर्लेंड का अनभौ नहीं किया है तो जरूर जा आपने वाद